नमस्कार दोस्तों, मैं सुशील सैनी आपका अपने YouTube channel English with S K Saini sir में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे homes या living places of animals and birds, यानी animals और birds को जिस प्रॉपर प्लेस पर रखा जाता है या वो मिलते हैं, उनका मेन वही स्थान होता है। उन स्थानों को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, क्या कहते हैं, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अक्सर कई एग्जामों पर पूछ लेते हैं, अगर कंपटीशन में जाएं तो भी पूछ लिया जाता है, और अगर ग्रामर की बुक में देखें तब भी पूछ लिया जाता है, और ये बोलने में और पढ़ने में भी ये वर्ड आते हैं, तो इसलिए हमें ये वर्ड पता होना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए आगे देखते हैं। सबसे पहला वर्ड है जो हमारा है तो कॉन्विक्ट है। कॉन्विक्ट क्या होता है? कॉन्विक्ट होता है अपराधी। अब अपराधियों को जो कोई अपराध किए होता है उनको कहाँ पर रखा जाता है? तो आपको पता है कि प्रिजन, जेल जो होती है, तो जेल में अपराधियों को रखा जाता है। तो कॉन्विक्ट का लिविंग प्लेस कहाँ पर है? प्रिजन है, प्रिजन पर रखा जाता है। जो लूनेटिक है तो लूनेटिक मीन्स होता है पागल। क्या होता है? पागल। अब पागल लोगों के लिए कौन सा प्रॉपर स्थान है जहाँ पर वो रह, रह, रहते हैं या रखा जाता है? उनको रखा जाता है एसिलम में। लूनेटिक जो होते हैं उनको एसिलम में रखा जाता है, यानी पागल को पागल खाने में रखा जाता है। एसिलम किसको बोलते हैं? पागल खाना। नेक्स्ट देखते हैं जो थर्ड वर्ड हमारा है नन। तो नन कहाँ रहती हैं? नन कॉन्वेंट में रहती हैं। नन आपको पता है कि जो पुजारिन होती हैं क्रिश्चियन धर्म में उनको नन बोलते हैं, और उनका लिविंग प्लेस है कॉन्वेंट। नेक्स्ट देखते हैं, हमारा नेक्स्ट वर्ड है सोल्जर्स। जो सोल्जर्स होते हैं सिपाही, तो वो कहाँ पर रहते हैं? वो बैरक्स में रहते हैं। बैरक्स उनकी बनी होती हैं, उस पर सोल्जर्स रहते हैं। जो हनी बी होती है हमारी मधुमक्खी, वो कहाँ रहती है? बी हाइव में रहता है। बी हाइव बोल दीजिए चाहे ओनली हाइव बोल दीजिए, वो छत्ता जो बना करके रहती हैं तो उसको हाइव बोलते हैं। और जो स्पैरो है, कुक्कू है, क्रो है, बर्ड है, ये सब कहाँ रहते हैं? नेस्ट में रहते हैं। कहाँ रहते हैं? नेस्ट में, घोंसले में। और नेक्स्ट वर्ड हमारा देखते हैं, जो नेक्स्ट वर्ड है तो वो है ऑक्स या बुल या काऊ। कहाँ रहते हैं? शेड में रहते हैं। ये शेड क्या होता है? शेड आपको पता है कि जहाँ पर इन जानवरों को रखा जाता है वो शेड कहलाते हैं, यानी जहाँ पर बांधा जाता है, चारा खिलाया जाता है, वो उसको शेड बोलते हैं। तो ऑक्स, बुल और काऊ ये शेड में रहते हैं। और जो डॉग है तो डॉग कहाँ रहते हैं? डॉग के घर को कैनल बोलते हैं। छोटा सा घर जो बनाते हैं और जिस पर डॉग रहता है उसको कैनल बोलते हैं।
और ये फाउल, फाउल कहाँ रहते हैं? कूप में रहते हैं। फाउल कहाँ रहते हैं? कूप। तो फाउल मीन्स होता है पक्षी, यानी किसी भी पक्षी के लिए बात की गई है। तो पक्षी कहाँ रहता है? तो पक्षी रहता है कूप में, पिंजरा में। कूप क्या होता, किसको बोलते हैं? पिंजरा। तो पिंजरे में पक्षी रहता है। हॉर्स, और हॉर्स कहाँ रहता है? हॉर्स आप जानते हैं घोड़ा। तो हॉर्स रहता है स्टेबल। हॉर्स को जहाँ पर बांधा जाता है, रखा जाता है, उसको स्टेबल बोलते हैं, हिंदी में अस्तबल बोलते हैं। और लायन और टाइगर तो या तो डेन में रहते हैं या तो केव में रहते हैं। डेन मांद बोलते हैं, वही गुफा ही है, और केव गुफा बोलते हैं हिंदी में। तो यानी टाइगर और लायन डेन में रहते हैं, या तो मांद में रहते हैं या तो केव में रहते हैं। और जो स्नेक या माउस का लिविंग प्लेस है तो होल है, ये होल में रहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा आउल। आउल कहाँ रहता है? तो आउल जो रहता है तो वो बार्न में या तो रहता है और या तो फिर ट्री में रहता है। और बार्न मीन्स क्या होता है? एक तरह से बाड़ा होता है, यानी तो बाड़े में रहता है। आउल का बाड़ा अलग होता है, ये वो बाड़ा मत समझ लीजिएगा जो आदमी आदमी यानी जानवरों को बांधने के लिए रखते हैं, वो नहीं है। आउल का बार्न अलग होता है, तो या तो बार्न में आउल रहता है या तो फिर ट्री में रहता है, इसका लिविंग प्लेस है। और पीजन जो होता है, कबूतर या डव फाख्ता जो होता है, तो या तो कोट में रहते हैं या तो नेस्ट में रहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा रैबिट। रैबिट या तो बरो में रहता है और या तो फिर हच में रहता है। बरो एक स्थान अपना अपने लिए बना लेता है, थोड़ा सा यानी जहाँ पर वो बैठता है उसको बरो बोलते हैं या तो हच बोलते हैं। हच होता है यानी काठ का पिंजरा जो रैबिट के लिए बनाया जाता है उसको हच बोलते हैं। तो या तो हच में रखा जाता है या तो फिर बरो में रहता है रैबिट। नेक्स्ट देखते हैं सीप। सीप जो होता है तो उसके लिविंग प्लेस को क्या बोलते हैं? पेन बोलते हैं, यानी भेड़ों को जहाँ पर रखा जाता है उसको पेन बोलते हैं। स्पाइडर का लिविंग प्लेस है वेब या कॉब वेब उसको बोलते हैं। और टाइगर जो होता है तो टाइगर कहाँ रहता है? लेयर में रहता है। वही लेयर मीन्स गुफा होता है या केव, कुछ भी बोल दीजिए वही चीज़ है सेम। और हेन, जो हेन रहती है तो वो कहाँ रहती है? कूप में रहती है। हेन कहाँ रहती है? हेन के लिविंग प्लेस को कूप बोलते हैं। और मैन के लिविंग प्लेस को क्या बोलते हैं? हाउस। आपको पता ही है कि घर में आदमी रहता है। और जो पिग के लिविंग प्लेस को स्टाई बोलते हैं या तो पेन बोलते हैं, पिग्स को जहाँ पर रखा जाता है यानी सुअरों को। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हमारा पैरट। पैरट को कहाँ रखा जाता है? या तो केज में रखा जाता है या तो हॉलो में। अगर घर में पकड़ करके ले आते हैं तो केज में, पिंजड़े में रखते हैं, और अगर वो अपने से रहता है जंगल में तो वो एक हॉलो बना करके, यानी खोखला पेड़ में एक खोखला स्थान बना लेता है और उस पर रहता है। और स्क्वायरल जो होता है तो वो ड्रे में रहता है, यानी ड्रे की स्पेलिंग ये भी हो सकती है और ये भी हो सकती है। तो स्क्वायरल के लिविंग प्लेस को बोलते हैं ड्रे। और जो सीप होता है या गोट होता है, यानी कहा, कहा जाए कि भेड़ या बकरियां, तो उनके लिविंग प्लेस को पेन बोलते हैं या फोल्ड भी बोलते हैं। अब फोल्ड मीन्स क्या होता है? फोल्ड यानी भेड़ों या बकरियों का बाड़ा जहाँ पर उनको रखा जाता है उसको फोल्ड बोलते हैं। या तो पेन बोल दीजिए या तो फोल्ड बोल दीजिए। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हमारा वल्फ। वल्फ जो होता है तो उसके लिविंग प्लेस को बोलते हैं वल्फ, हाइना या जैकाल, इनके लिविंग प्लेस को बोलते हैं केव, यानी केव पर ही ये रहते हैं। और कॉक जो होता है वो कोट पर रहता है। स्नेल जो होता है वो सेल पर रहता है। आपने देखा होगा स्नेल के चारों ओर जो एक वो लेयर बनी रहती है उसको शेल बोलते हैं, सीप एक तरह से कहा जाए। नेक्स्ट वर्ड है हमारा मंकी। तो मंकी का लिविंग प्लेस क्या है? मंकी का लिविंग प्लेस ट्री है। और कैमल का जो लिविंग प्लेस है डेजर्ट है। कैमल आप जानते हैं कि बेसिकली कहाँ पाया जाता है? डेजर्ट में ही पाया जाता है, यानी रेगिस्तान में ही। और इसके बाद तो फिर कहीं पर भी उसको लाया जाता है। तो कैमल का लिविंग प्लेस क्या है? डेजर्ट है। और स्पाइडर का लिविंग प्लेस वेव है। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं हमारा, और यहीं से ख़त्म हो गया, सॉरी। और अगर दोस्तों मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, और मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें, मुझे भरपूर प्यार दें। Thank you, thank you for watching my full video, thank you.